हेलो फ्रेंड, निटिंग डिजाइन में देखें बहुत ही प्यारा खुबसूरा सा मेरा टैक्टर डिजाइन जो छोटे बच्चों के स्वेटर पे बहुत अच्छा लगेगा आप किसी भी स्वेटर पी, जैकेट पी, काडिगन पी कहीं भी इस डिजाइन को बना सकते हैं 14, 14 के मल्टिपल फंदे लिए हैं, अब जब 14, 14 के मल्टिपल फंदे लेंगे तो बीच में दो फंदो का हमारा गैप आएगा और देखें, यहां पे हमने डिजाइन को सेट करने के लिए दो फंदे एक्स्टा रखें तो शुरू में भी दो फंदे हमारे हैं, बीच में भी दो, यहां भी दो और लास्ट में भी दो फंदे हैं तो इस तरह से हम 14, 14 के मल्टिपल फंदे लेंगे और प्लस टू कर देंगे तो यह डिजाइन हमारी सेट हो जाएगी तो आएए हम इस डिजाइन को बनाना सीखते हैं आएए देखते हैं इसकी first row और first row में सबसे पहले हमारा base color आएगा 1, 2, 3 फंदे white के हो गए और आप हमारा black आजाएगा 1, 2 फंदे black, white color सी 1, 2, 3, 4, 5 फंदे white 1, 2, 3 फंदे black 1, 2, 3 हमारे white सी तो शुरू के ये दो फंदे हमारे extra हैं आप हम 1 white से लेकर 3 white तक की डिजाइन को रिपीट करेंगे तो एक बर और रिपीट करते हैं 1 हम white से करेंगे 1, 2 black 1, 2, 3, 4, 5 फंदे white के 1, 2, 3 फंदे black 1, 2, 3 फंदे white के तो इनी फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को बनाना है ये हमारी रो number 2 है जिसमें सबसे पहले 1, 2 फंदे हम white से करेंगे और अब हमारा black आएगा 1, 2 फंदे black अब बीच में हमारा yellow कलर आजाएगा 1 हम yellow से करेंगे 1, 2 फंदे black 1, 2, 3 फंदे white 1 फंदे black 1, 2 फंदे yellow 1 फंदे black 1, 2 हमारे white से अब शुरू के 2 फंदे हम छोड़ देंगे 2 black से लेकर 2 white तक की design हमें repeat करना है तो एक बर और repeat करते हैं 1, 2 फंदे black 1 yellow 1, 2 black 1, 2, 3 फंदे white 1 black 1, 2 yellow 1 black 1, 2 फंदे yellow के ये दिखें, रो नमबर 3 में इस तू फंदे white को हम white से ही बनाएंगे इस black को 1 black 1, 2 yellow को yellow करेंगे फिर इस black फंदे को 1 हम black करेंगे और अब यहां पर हमारा दूसरा color आजाएगा और यहां हमने green color लिया है 1, 2, 3 फंदे green 1 black येलो color से 1, 2, 3 फंदे yellow के हो जाएंगे इस black को 1 हम black करेंगे और 2 white को white color से और देखे यह एक design हो गई अब शुरू के यह दो फंदे हम छोड़ देंगे 1 black से लेकर 2 white तक की design हम पूरी रो में repeat करेंगे ये देखे रो नंबर 4 में इस 1, 2 white को हम white करेंगे और अब हमारा black 1, 2 फंदे black 1 yellow 1, 2 फंदे फिर black के और अब हमारा green आएगा 1, 2, 3 4 फंदे green 1, 2 फंदे black अब हमारा white 1, 2, 3 फंदे white के तो शुरू के यह दो फंदे हमारे extra हैं अब हम 2 black से लेकर 3 white तक की design को repeat करेंगे यह देखें, row number 5 जिसमें शुरू के 1, 2 फंदे हमारे white से रहेंगे और अब हमारा green आएगा 1, 2, 3 फंदे green 1 black 1, 2, 3, 4 फंदे green 1, 2, 3 फंदे black के फिर 1 हम green से करेंगे और white कलर सी 1, 2 फंदे white तो देखें एक डिजाइन बन गई अब शुरू के 2 फंदे हम छोड़ देंगे 3 green से लेकर 2 white तक की design को हमें repeat करना है यह हमारी row number 6 है जिसमें शुरू के 1, 2, 3 फंदे हम पाइट से करेंगे और अब हमारा green आएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 फंदे green के इस black को 1 हम black करेंगे 1, 2 फंदे green अब हमारा white आएगा 1, 2, 3 फंदे white के अब शुरू के यह 2 white हम छोड़ देंगे 1 white से लेकर 3 white तक की design हम repeat करेंगे तो एक बर और repeat करते हैं 1 हम white से करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 फंदे green के इस black को 1 black 1, 2 फंदे green अब हमारा white 1, 2, 3 फंदे white के और देखे जब मैंने इनी फंदों को फिर repeat किया तो यहां बीच में 4 फंदे हमारे white कलर से हो गए यह देखे रो नंबर 7 जिसमें 1, 2, 3, 4, 5 फंदे हम white से करेंगे इस black को 1 black 1 black के बाद 1 हम white से करेंगे 1 green 1, 2, 3 फंदे white 1 हमारा green आएगा 1, 2, 3, 4 फंदे white के अब शुरू के हम यह दो फंदे छोड़ देंगे 3 फंदे white से लेकर 4 white तक की design हम repeat करेंगे एक बार और repeat करते हैं यह 1, 2, 3 फंदे white इस black को 1 हम black करेंगे 1 white 1 हमारा green 1, 2, 3 फंदे white 1 हम green से करेंगे अब white के लड़ सी 1, 2, 3, 4 फंदे white के तो यह देखें एक design हो गई अब जब मैंने इनी फंदों को फिर यहां पर repeat किया तो बीच के 7 फंदे हमारे white कलर से हो जाएंगे और यह देखें अब हम row 8 पे हैं और इसमें हमें same color white को white, green को green और black को black करना है तो हम बिन के भी दिखाते हैं यह देखें शुरू के 4 फंदे हम white को white से बनाएंगे 1 green को green करेंगे और फिर 3 फंदे white को 5 फिर हमारा green है तो green को green white को white इस black को 1 black करेंगे और बीज के 7 फंदे white को हम white कलर से तो जहां पर जो color हमें दिखेगा उसी color से बनाते हुए इस पूरी रो को हमें बुनना है यह देखें आप हम row 9 पे हैं जिसमें पहले हमारा white आएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 फंदे हम white के कर लेंगे अब यहां पे green फंदों को हमें green से करना है तो अब यह 1 हमारा green हो जाएगा 1, 2, 3 फंदे white फिर 1 हम green से करेंगे और बीच में देखें अब white कलर सी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और एक 9 फंदे बीच में हमारे white को जाएगे और फिर यहां पे हम green को green बनाएगे यह 1 हम green करेंगे 1, 2, 3 फंदे white और 1 हमारा green तो इसी तरह से हम इस पूरी रो को बनाएगे और देखें रो 10 में हम white को white से करेंगे यह 1, 2, 3, 4 फंदे starting में white करेंगे अब यहां से हमारा green 1, 2, 3, 4, 5 फंदे green के करेंगे और बीच के 9 white को white से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 हमारे white से जाएंगे और फिर 5 फंदे green के 1, 2, 3, 4 और यह 5 तो देखें रो के बीच में 9 green के बाद और यह 5 फंदे green के बाद 9 white आएगा फिर 5 green 9 white और देखें जब हम रो की last मेंगे तो यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 फंदे हमारे white कलर से रहेंगे यह देखें 10 रो में कितनी प्यारी से हमारी यह design बन गई छोटे जोटे टैक्टर बनी हुए हैं आप किसी भी बच्चे के sweater, jacket, cardigan कहीं भी design को बना सकते हैं और पूरे sweater में बनाना चाहिए तो 4 या 6 लाईयों के gap के बाद फिर इसी design को आप repeat कर सकते हैं मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताई की यह design आपको कैसी लगी Thank you